वसुधैव कुटुंबकम, ये वही टैगलाइन है जिसे 2023 में भारत ने जी ट्वेंटी समिट में यूज किया था। इसका मतलब है वर्ल्ड is a family. अब जरा सोचिए, जो देश पूरी दुनिया को अपना एक परिवार मान रहा है वो अपने पड़ोसी देशों के साथ कैसे रिलेशंस रखता होगा। Hello aspirants, welcome to Chahalacademy. मेरा नाम है सुमित त्यागी और आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं भारत और उसके पड़ोसी देशों के रिलेशंस, कौन-कौन से हमारी नेबरिंग कंट्रीज हैं और किस पॉलिसी के थ्रू हम उनके साथ रिलेशनशिप मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अटल बिहारी वाजपेयी जी की एक टैगलाइन है, एक कोट है जिसमें वो कहते हैं you can change your friends but you can not change your neighbours. आप अपने दोस्त चूज कर सकते हैं, आप अपने दोस्त बदल सकते हैं, लेकिन अपने पड़ोसियों को नहीं बदल सकते। इसलिए कितना ज्यादा जरूरी हो जाता है कि आप एफर्ट्स लें उनके साथ रिलेशनशिप को बेटर करने के लिए, अगर इश्यूज भी हैं तो उन्हें पीसफुल तरीके से रिजॉल्व करने के लिए। अगर देखा जाए तो हम देखते हैं आज की डेट में इंडिया के नेबर्स को हम किस-किस तरीके से देख सकते हैं, कौन-कौन सी ऐसी नेबरिंग कंट्रीज हैं जो भारत से डायरेक्टली इनडायरेक्टली मैरीटाइम बॉर्डर और लैंड बॉर्डर शेयर करती हैं। सबसे पहले हमारे पास अफगानिस्तान, जिससे हम जम्मू एंड कश्मीर के अंदर बॉर्डर शेयर करते हैं, जो नॉर्थ वेस्ट में लोकेटेड है हमारे भारत के। Second is Bangladesh, third is Bhutan, China, Maldives, Myanmar, Nepal, Pakistan and Sri Lanka. Total nine countries आपको देखने को मिल रही है जिनके साथ हम डायरेक्टली बॉर्डर शेयर करते हैं। इसे थोड़ा सा और बेटर समझने के लिए हम डायरेक्टली मैप की तरफ मूव करते हैं। ये जो मैप आपको देखने को मिल रहा है, यहां आपको हल्का सा बॉर्डर टच करता हुआ भी दिख रहा है अफगानिस्तान के साथ। This is the Afghanistan border, right. इसको हम बोलते हैं वखान कॉरिडोर। ये जो कॉरिडोर कनेक्ट कर रहा है इंडिया और अफगानिस्तान को, इसको हम बोलते हैं वखान कॉरिडोर। फिलहाल हमारी डायरेक्ट लैंड कनेक्टिविटी अफगानिस्तान के साथ नहीं है, क्योंकि हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान ने हमारे कश्मीर को इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है और ये रीजन पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर से डायरेक्टली लैंड बॉर्डर शेयर करता हुआ दिखता है। पाकिस्तान आपको नॉर्थ वेस्ट में पूरी तरीके से बॉर्डर शेयर करता हुआ दिखता है। नेपाल एक बफर स्टेट की तरह काम कर रहा है between India and China. Bhutan जो हमारा सबसे फ्रेंडली नेशन है साउथ एशिया के अंदर। बांग्लादेश जो इनिशियली ईस्ट पाकिस्तान की तरह था, लेकिन 1971 में एक नई कंट्री बनकर उभरा। और साथ में यहां आपको म्यांमार देखने को मिल जा रहा है जो बॉर्डर शेयर कर रहा है किसके साथ, नॉर्थ ईस्ट के साथ। ये पूरा जम्मू एंड कश्मीर वाला रीजन, मिडिल सेक्टर में हिमाचल और उत्तराखंड के साथ, सिक्किम और अरुणाचल के साथ आपको चाइना बॉर्डर शेयर करता हुआ दिखता है ऊपर। नीचे देखते हैं this is Maldives जो हमसे मैरीटाइम बॉर्डर शेयर करता है, and the last one is Sri Lanka. अगर वैसे देखा जाए तो जो अंडमान एंड निकोबार का जो हमारा सदर्न मोस्ट पॉइंट है ग्रेट निकोबार आइलैंड में, जिसे हम इंदिरा पॉइंट बोलते हैं, मात्र 15 किलोमीटर दूर वहां से इंडोनेशिया के रोंडो आइलैंड भी आपको देखने को मिल जाते हैं। लेकिन हम साउथ ईस्ट एशिया को यानी कि इंडोनेशिया को एक्सटेंडेड नेबरहुड में मानते हैं, ना कि डायरेक्ट नेबरहुड में। अगर इनकी लेंथ देखी जाए, कौन सा कंट्री कितना बॉर्डर शेयर कर रही है भारत के साथ, तो आपको देखने को मिलेगा सबसे ज्यादा बॉर्डर हम शेयर करते हैं बांग्लादेश के साथ, that is around 4096 kilometres.
Second is China, close second that is 3488 kilometre, 3488 kilometres. Third is Pakistan 3323, Nepal 1751, Myanmar 1643, Bhutan 699 and सबसे लीस्ट से बॉर्डर शेयर हम कर रहे हैं लैंड बॉर्डर अफगानिस्तान के साथ, जो मैं आपको बता रहा था जम्मू एंड कश्मीर में वखान कॉरिडोर से हम कनेक्ट करते हैं मात्र 106 किलोमीटर्स। तो अगर टोटल लैंड बॉर्डर देखा जाए भारत का तो आपको देखने को मिलता है लगभग 15,106 किलोमीटर्स का लैंड बॉर्डर शेयर करता है भारत अपने पड़ोसी देशों के साथ। अब हमें यह देखना है कि आखिर हमारी पॉलिसी क्या है, इन कंट्रीज के साथ रिलेशनशिप मेंटेन करने के लिए हम किस पॉलिसी पे रन करने की कोशिश करते हैं। देखिए, इसे समझने के लिए हम ये कोशिश कर, ये थोड़ा पीछे चलते हैं, नाइनटीन नाइंटीज़ में चलते हैं। 1992 में जब हम एक एलपीजी रिफॉर्म से के बाद एक नए कैपिटलिस्ट इकोनॉमी की तरह उभरे, तो हमने एक्सटेंडेड नेबरहुड पॉलिसी, जिसे आज की डेट में हम बोलते हैं, हमने स्टार्ट करी लुक ईस्ट पॉलिसी। लेकिन उस लुक ईस्ट पॉलिसी की वजह से कहीं ना कहीं आपको नेबरिंग कंट्रीज इग्नोर होती हुई दिखी। 1996 में देवगौड़ा जी की सरकार के अंदर फॉरेन मिनिस्टर थे डॉक्टर आई के गुजराल, इंद्र कुमार गुजराल। उन्होंने एक डॉक्ट्रीन दी जिसे हम बोलते हैं गुजराल डॉक्ट्रीन, जिसमें बोला गया कि जितने भी छोटे देश हैं हमारे आसपास, चाहे वो श्रीलंका हो जाए, चाहे वो मालदीव्स हो जाए, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, इन सब के साथ आप एक नॉन रेसिप्रोकेटरी रिलेशनशिप रखेंगे। नॉन रेसिप्रोकेटरी रिलेशन का मतलब, भाई हम एक बड़े देश हैं, इस रीजन के सबसे बड़े देश हैं, सबसे बड़ी इकोनॉमी है, सबसे बड़ी मिलिट्री पावर है, तो ये एक्सपेक्ट करना कि जितना मैं उनके लिए कर रहा हूं वो भी मेरे लिए करे, थोड़ा सा ठीक नहीं है उन देशों के लिए, हमारी इमेज के लिए। तो हमने, हमने ये बोला कि हम एक, हमारा साइज बड़ा है, हमारी इकोनॉमी बड़ी है, तो अगर हम 100 कदम चल रहे हैं तो तुम एक कदम चल दो, और अगर हम आपकी हेल्प भी करेंगे तो हम आपसे वापसी में हेल्प एक्सपेक्ट नहीं कर रहे। इसी को हम, इसको हम बोलते हैं नॉन रेसिप्रोकेटरी रिलेशनशिप। 2014 में जब एनडीए गवर्नमेंट आई तो उन्होंने इसी पॉलिसी को ट्वीक करके एक नया नाम दिया जिसे हम बोलते हैं नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, जिसमें गुजराल डॉक्ट्रीन के मैटर्स को भी लिया गया। जो डॉक्ट्रीन है वो गुजराल डॉक्ट्रीन को ही सेंटर में रखा गया। अगर इस नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के जो किस पे फोकस कर रही है, हमारी नेबरिंग कंट्रीज पे फोकस कर रही है, ऑल्दो इसके अंदर हम चाइना को इंक्लूड नहीं करते हैं, वो भी हमारा नेबर है, लेकिन उसके साथ हमारे कंसर्न्स थोड़े से डिफरेंट हैं, उसे हम अपना स्मॉलर नेबर कंसर्न या बेसिक की तरह उससे रिलेट नहीं कर पाते। Same goes with Pakistan. Pakistan के साथ हमारे इश्यूज जो हैं वो बहुत ज्यादा हैं, एरियाज ऑफ कोऑपरेशन जो है वो बहुत कम है, तो गुजराल डॉक्ट्रीन में से पाकिस्तान को भी अलग रखा गया था, लेकिन नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी में पाकिस्तान को भी इंक्लूड किया गया है, इंक्लूडिंग चाइना के साथ भी सर्टेन इनिशिएटिव्स लिए गए थे जिससे रिलेशनशिप को बेटर किया जा सके। ऑफकोर्स उनका पूरी तरीके से आपको फायदा होता हुआ नहीं दिखा, क्योंकि China as a country is expansionist nation, वो हमेशा टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को क्वेश्चन करेगा ही करेगा अपने पड़ोसी मुल्क की, चाहे वो जापान हो, चाहे वो मंगोलिया हो, चाहे वो सेंट्रल एशियन कंट्रीज हो, चाहे वो इंडिया हो, चाहे वो साउथ चाइना सी में हो।
अगर चाइना के साथ आप नेबर शेयर कर रहे हो, अगर आप चाइनीज नेबर हो, तो आपकी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को तो क्वेश्चन किया ही जाएगा by China, that's a fact. तो चाइना के साथ हमने काफी कोशिश की कि इस चीज को रिजॉल्व किया जा सके, लेकिन अभी भी नहीं हो पाया है, अभी भी डिसएंगेजमेंट मोड में ही है। लेकिन बाकी कंट्रीज के साथ अगर हम देखें जो स्मॉलर नेबर्स हैं, जिनके साथ रिलेशनशिप मेंटेन करना इस रीजन के लिए, भारत के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, उनके बारे में डिस्कस करते हैं। अगर हम पॉलिसीज की बात करें तो सबसे पहली पॉलिसी का जो हमारे प्रिंसिपल्स हैं उसमें हमारा सबसे पहला focus, one one of the most important aspect of neighbourhood first policy is sovereignty and territorial integrity of the nations. मतलब इस रीजन के अंदर आप किसी के भी इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग को क्वेश्चन नहीं करोगे, आप उनके लिए डिसीजंस नहीं लोगे। दूसरी चीज, आप उनकी अखंडता को क्वेश्चन नहीं करोगे, आप उनकी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को क्वेश्चन नहीं करोगे। चाइना हमारे साथ करता हुआ दिखता है, पाकिस्तान हमारी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को क्वेश्चन करता हुआ दिखता है, नेपाल के साथ भी आपको कंफ्लिक्ट देखने को मिली है काला पानी के केस में, श्रीलंका के साथ कच्चातीवू आइलैंड के केस में आपको कंफ्लिक्ट देखने को मिल जा रही है। तो आपको पता है कि हमारे साथ डायरेक्ट टसल जो भी बॉर्डर नेबर शेयर करेगा हमसे, जो भी हमारा नेबर है, जो भी बॉर्डर शेयर करेगा, उसके साथ देर आर हाई चांसेस कि हमारा कोई ना कोई बॉर्डर डिस्प्यूट देखने को मिल जाए। सवाल यह है कि हम उसे किस तरीके से रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं, और अगर हम इस मुद्दे पे चलते हैं, इस प्रिंसिपल पे चलते हैं कि हमें सबकी सोवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को ध्यान में रखना है, तो शायद रिलेशंस को बेटर तरीके से रन किया जा सकता है, ज्यादा कोऑर्डिनेटेड तरीके से रन किया जा सकता है। Second is mutual respect and sensitivity. किसी भी तरीके से किसी भी देश को अपने नेबर के अगेंस्ट अपनी जमीन को इस्तेमाल नहीं होने देना है। हम एक दूसरे की सेंसिटिविटी को समझेंगे, एक दूसरे को म्यूचुअली रिस्पेक्ट प्रोवाइड करेंगे, कोई बड़ा छोटा रिलेशनशिप नहीं रहने वाला है इसमें। आप उतने ही सोवरेन हो जितना मैं सोवरेन हूं, तो आपके पास भी पूरी इंडिपेंडेंस है, आपके भी, हम भी आपको पूरा रिस्पेक्ट प्रोवाइड करेंगे और आप भी हमारी सेंसिटिविटी को रिस्पेक्ट करने की कोशिश करें। Non interference in internal matters, किसी के अंदरूनी मुद्दे जो हैं, इंटरनल मैटर्स जो हैं, चाहे वो नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग हो, चाहे वो श्रीलंका का सिविल वॉर हो, भूटान के, भूटान किसके साथ कैसा रिलेशन रखेगा, बांग्लादेश में क्या होना चाहिए, पाकिस्तान में क्या होना चाहिए, मालदीव्स में क्या होना चाहिए, श्रीलंका में क्या होना चाहिए, इसमें हमें डायरेक्ट इंटरफेरेंस नहीं करना है। They are a sovereign nation, they are a respected nation, they can decide from themselves, they can decide for themselves. ये बात याद रखनी है। No matter how big you are, no matter how big a military power you are, no matter how big a economic power you are, लेकिन आप यहां किसी भी तरीके से डोमिनेट करने की कोशिश नहीं करोगे, राइट। आप एक ऐसे रिलेशनशिप मेंटेन करने की कोशिश करोगे जहां सामने वाले की पास इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग होनी चाहिए अपने फैसले खुद लेने के लिए। हम कहीं ना कहीं इससे चूकते हुए भी दिखे हैं, थोड़ा सा डिविएट भी हुए हैं। बांग्लादेश के मधेसी इश्यूज में 2015 में हमने जब ब्लॉकेड क्रिएट किया उनके कॉन्स्टिट्यूशन आने के बाद, वो उनके इंटरनल मैटर में इंटरफेरेंस था। श्रीलंका में आईपीकेएफ को भेजना, वो उनके इंटरनल मैटर्स में इंटरफेरेंस था। तो ऐसी चीजों से कहीं ना कहीं हमें बचने की जरूरत है और वो इस पॉलिसी में भी लिखा हुआ दिखता है। Shared prosperity, regional growth will eventually result into a trickle down effect, जिसकी वजह से आपको पूरी तरीके से कंट्रीज की भी ग्रोथ दिखेंगी।
तो हमें कोशिश करनी है कि अगर रीजन को प्रॉस्पेरस बनाया जाए और उस प्रोस्पेरिटी को इक्वली डिवाइड किया जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि सारी प्रॉस्पेरिटी भारत ही ले ले या सारी प्रॉस्पेरिटी पा, पाकिस्तान ले ले, सारी प्रॉस्पेरिटी बांग्लादेश ले ले। जो स्मॉलर नेबर्स हैं हमारे, उन तक भी वो प्रॉस्पेरिटी पहुंचनी चाहिए। उस प्रॉस्पेरिटी को, उस उन अच्छी चीजों को भी शेयर करने की जरूरत है भारत को अपने पड़ोसी मुल्कों के साथ। Next, connectivity for regional integration. आपको कल्चरल इंटीग्रेशन की जरूरत है, आपको इकोनॉमिक इंटीग्रेशन की जरूरत है, आपको सिक्योरिटी इंटीग्रेशन की जरूरत है, आपको स्ट्रेटेजिक इंटीग्रेशन की जरूरत है। जब तक आप इंटीग्रेटेड नहीं रहोगे तो कोई ना कोई बाहर की पावर आएगी और आपके रीजन में इंटरफेयर करके आपको डिसइंटीग्रेट करके चली जाएगी। हमारा मेन फोकस ये है कि हम इस इंटीग्रेशन की तरफ काम करें। वो कैसे हो सकता है? Through better connectivity, through better people to people exchanges, through better people to people ties, और जिनके ऊपर हम ये फंक्शन करते हुए दिखते हैं। और इसमें हमने गुजराल डॉक्ट्रिन वाला एंगल भी मैंने आपको बताया कि नॉन रेसिप्रोसिटी, कि हम उनसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे कि जितना हम उनके लिए कर रहे हैं उतना ही वो वापस रिटर्न में हमारे लिए करें, लेकिन हमारे अगेंस्ट कुछ ना करें। इतनी हमारी बेसिक सी मिनिमम सी एक्सपेक्टेशंस है हमारे नेबर्स से। आगे बढ़ते हैं। अगर सिग्निफिकेंस देखी जाए इस पॉलिसी की कि हमारी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी जो है ये इंपॉर्टेंट क्यों है, हमारे लिए क्यों सिग्निफिकेंट है, तो सबसे पहले देखने को मिल रहा है चाइनीज इन्फ्लुएंस को काउंटर करना। आज से पंद्रह साल पहले अगर हम मूव कर जाएं, 2008-2009 की अगर हम बात करें, जब तक one belt one road initiative start नहीं हुआ था, तब एक कंसेप्ट आया था जिसे हम बोलते थे स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, जिसके अंदर एक बेसिकली एक पर्ल क्रिएट कर रहा है, एक माला क्रिएट कर रहा है अराउंड द, एक नेकलेस क्रिएट कर रहा है अराउंड इंडिया, चाइना, बांग्लादेश के अंदर अपने पोर्ट इन्वेस्टमेंट करके, म्यांमार के अंदर अपने पोर्ट्स इन्वेस्टमेंट करके, श्रीलंका के अंदर, मालदीव्स के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, तो आपको चारों तरफ से घेरने की कोशिश की जा रही है। मतलब इंडियन ओशन में अपनी इन्फ्लुएंस बढ़ाने की चाइना कोशिश कर रहा है फ्रॉम पास्ट ट्वेंटी ईयर्स। आज की डेट में हम इसे मैरीटाइम सिल्क रूट बोलते हैं। ऐसे टाइम पे, ऐसे केस में इंडियन ओशन, जिसका नाम ही इंडियन ओशन है, वहाँ भी अगर मेरी रीजनल हेजेमनी क्रिएट नहीं हो पा रही है तो मैं अपना सपना जो एक मेजर सुपर पावर बनने का, विश्व मित्र बनने का, विश्व गुरु बनने का देख रहा हूँ, वो कभी पूरा नहीं हो पाएगा। बोला जाता ना, पहले अपना घर संभालो, बाद में जाके पड़ोसियों के मैटर जो है वो सुलटाना। हमारा घर क्या है? हमारा घर है साउथ एशिया। तो सबसे पहले हमें यहाँ अपनी एक अच्छी प्रेजेंस बनाने की जरूरत है और चाइनीज इन्फ्लुएंस को काउंटर करना उसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। और नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के थ्रू हम इस चाइनीज इन्फ्लुएंस को काउंटर कहीं करने में कहीं ना कहीं अपनी कैपेसिटी को इंप्रूव कर पाते हैं और कर सकते हैं। नेक्स्ट इज मल्टीलेटरल फोरम्स में इंडिया को सपोर्ट। जितनी भी हमारी नेबरिंग कंट्रीज दिखेंगी, these are the part of global south. और आपको पता है भारत आज की डेट में ग्लोबल साउथ की लीडरशिप कर रहा है, चाहे वो यूएनएससी में परमानेंट सीट की बात हो, चाहे वो वेस्टर्न इंस्टीट्यूशंस के रिफॉर्म्स की बात हो, चाहे वो अलग-अलग मल्टीलेटरल प्लेटफॉर्म्स पे भारत के भारत को सपोर्ट करने की बात हो। तो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी को एक मेजर तरीके से इंटरनेशनल फोरम्स में यूज किया जा सकता है अपने नेबर्स का सपोर्ट इकट्ठा करने के लिए, यूनिफाई करने के लिए, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को इंश्योर करने के लिए। अगर हमारे रिलेशंस खराब रहेंगे तो मेजर चांसेस हैं कि हम एक दूसरे से ही लड़ें और किसी भी तरीके से जिस रीजनल इंटीग्रेशन की हम बात कर रहे हैं वो आपको फुलफिल होता हुआ ना दिखे।
इसलिए रीजनल इंटीग्रिटी को मेंटेन करना हमारे लिए एक प्राइमरी फोकस होना जरूरी है। आप रीजनल इंटीग्रिटी पे काम करेंगे, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी पे काम करेंगे, किसी के भी टेरिटोरियल अखंडता को, उन, उनकी जमीन पे अपना हक नहीं दिखाएंगे, ज्यादा पावरफुल होने की वजह से उन पे डोमिनेट करने की कोशिश नहीं करेंगे, उन्हें सब्जुगेट करने की कोशिश नहीं करेंगे, और मेक श्योर करेंगे कि अगर कोई ऐसा मुद्दा होता भी है जहां टेरिटोरियल डिस्प्यूट चल रही हैं तो उन्हें पीसफुल रिजोल्यूशन की तरह सुलझाया जाए। मैरीटाइम सिक्योरिटी को बढ़ाना है, इंडियन ओशन में रूल बेस्ड ऑर्डर मेंटेन करना है, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन मेंटेन करनी है, यूएन क्लॉज के जो रूल बेस्ड ऑर्डर हैं उनको अप्लाई करना है। हम नहीं चाहते हैं कि Indian Ocean second South China Sea बन जाए, इसलिए मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए भी सारे नेबर्स को साथ चलना बहुत बहुत जरूरी है। आगे बढ़ते हैं एनर्जी सिक्योरिटी के लिए। एनर्जी सिक्योरिटी में इस रीजन में अगर आप कनेक्टिविटी चाहते हो तो आपको एनर्जी सिक्योरिटी भी मेक श्योर करनी पड़ेगी, वहां के लोगों का भला भी देखना पड़ेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि आपने कनेक्टिविटी बढ़ा दी है और गरीबी का लेवल एक दूसरे देशों में काफी ज्यादा डिफरेंट है, क्योंकि उससे फिर आपको इलीगल माइग्रेशन जैसे इश्यूज आते हुए दिख सकते हैं। तो इक्विटेबल डेवलपमेंट करना है, उसके लिए energy is the prior need. हम काफी सारे प्रोजेक्ट्स भी चला रहे हैं, हम न्यूक्लियर प्लांट सेटअप कर रहे हैं बांग्लादेश के, बांग्लादेश के रूपपुर में इन एसोसिएशन विद रशिया। साथ ही साथ हम एनटीपीसी का एक हंड्रेड मेगावाट का प्लांट खोल रहे हैं श्रीलंका के सा-, सामपुर में। अदर देन दैट नेपाल के साथ आपके हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट्स हैं, अ, भूटान के साथ आपके हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट्स हैं, मालदीव्स को आप काफी ज्यादा हेल्प करने की कोशिश करते हो for the energy security perspective. Majority of the जो ऑयल जाता है वो भारत से ही रिफाइन होके इन कंट्रीज के पास जा रहा है, तो एनर्जी सिक्योरिटी में भी आप काफी हद तक कोऑपरेट कर पाओगे इस अपने इस नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के थ्रू। आगे डेवलपमेंट डेफिसिट जो मैं अभी आपसे बात कर रहा था कि अगर डेवलपमेंट डेफिसिट्स रहे, अगर आपको देखने को मिल रहा है कि रीजन के अंदर इनइक्वालिटी काफी ज्यादा है, तो वो रीजनल इंटीग्रेशन में एक मेजर हर्डल की तरह एक्ट कर सकता है, एक मेजर थ्रेट बन सकता है इंडिया की इंटरनल सिक्योरिटी के लिए। तो ये जो रीजनल डेवलपमेंटल डेफिसिट्स हैं इन्हें दूर करने की जरूरत है। एक तो ये इंटरनेशनल एंगल से रीजनल डेफिसिट को दूर करना है, दूसरा भारत के अंदर जो आपको डिफरेंट रीजन्स में इनइक्विटेबल जो डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है, for example North East is not as developed as the rest of India, या फिर अगर आप बोलोगे नदर्न इंडिया सदर्न इंडिया के कंपैरिजन में नॉर्थ ईस्ट आपको थोड़ा सा कम डेवलप्ड दिखता है। तो with the help of Myanmar, with the help of Bangladesh, हम कहीं ना कहीं उसको डेवलप कर सकते हैं, एक स्प्रिंग बोर्ड की तरह यूज कर सकते हैं नॉर्थ ईस्टर्न डेवलपमेंट को अपनी कनेक्टिविटी इंप्रूव करने के लिए with South East Asia, with Myanmar, with Bangladesh. जो हमारी सॉफ्ट पावर है उसको लेवरेज करने में हमें ये नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी हेल्प करती है। मेजोरिटी ऑफ द रीजन जो हमें इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर देखने को मिलता है, यहाँ कल्चरल कनेक्टिविटी या कल्चरल कॉमनैलिटी बहुत ज्यादा है। Be it in the name of religion, be it in the name of food, be it in the name of languages, आपको काफी हद तक चीजें सेम देखने को मिलेंगी।
हम अपने धर्म सर्किट को यूज कर सकते हैं, रामायणा सर्किट को यूज कर सकते हैं, बुद्धिस्ट सर्किट को यूज कर सकते हैं, टूरिज्म को बढ़ाने के लिए, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट को बढ़ाने के लिए through this neighbourhood first policy. इसलिए एनएफपी रीजनल इंटीग्रेशन के लिए, साउथ एशियन इंटीग्रेशन के लिए काफी ज्यादा सिग्निफिकेंट हो जाती है। अगर हम कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स की बात करें जो आपको रन करते हुए दिखते हैं between in the South Asian region, between India and Indian neighbours, तो उसमें सबसे पहले आपको देखने को मिल रहा है बीबीआईएन, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल। ये कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है, road and rail connectivity project. थोड़ी सी दिक्कत इसमें यह है कि बांग्लादेश, भूटान इससे बाहर हो चुका है, क्योंकि भूटान थोड़ा सा एनवायरमेंटल पर्सपेक्टिव को लेके चलने वाला देश है। उसे ऐसा लगता है कि अगर इस कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स में आप फ्रेट कॉरिडोर की तरह जो है, जो फ्रेट ट्रैफिक है वो बांग्लादेश के थ्रू निकलेगा, जो मालगाड़ियां हैं वो बांग्लादेश के थ्रू निकलेंगी, तो उससे काफी हद तक बांग्लादेश की इकोलॉजी को नुकसान, भूटान की इकोलॉजी को नुकसान हो सकता है। तो अब ये बी बी आई एन ना होके केवल बिन बचा है, बांग्लादेश, इंडिया, नेपाल, जो कनेक्टिविटी को इंप्रूव करने की बात करता है। नेक्स्ट है हमारे पास Kaladan multi modal transit project. हमें अब देखो देखने की जरूरत यह है कि अगर नॉर्थ ईस्ट से कनेक्टिविटी देखी जाए तो नॉर्थ ईस्ट से कनेक्टिविटी केवल हमारी सिलीगुड़ी कॉरिडोर के थ्रू जाती है। दिस इज सिलीगुड़ी कॉरिडोर, एक 30 किलोमीटर वाइड कॉरिडोर है जिसे हम चिकन स्नैक कॉरिडोर भी बोलते हैं। इसके अलावा हमारी नॉर्थ ईस्ट से कोई कनेक्टिविटी है नहीं। इस वजह से हमने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जिसे हम बोलते हैं Kaladan multi modal project. Kaladan river Mizo hill से निकलती है, एक रेडियल ड्रेनेज पैटर्न का एग्जांपल है मीजो हिल्स, और कहां जाके मिल जाती है? म्यांमार से क्रॉस होती हुई बे ऑफ बंगाल में जाके मिल जाती है। अब हम क्या कर रहे हैं, कोलकाता से हम एक जहां माउथ है कलादान रिवर का, which is at Sittwe port, वहां तक डायरेक्टली कनेक्टिविटी करेंगे। सितवे पोर्ट से पलेतवा, फिर कलेतवा और directly to the border of Mizoram, और मिजोरम से डायरेक्टली फिर हम एजवाल कनेक्ट कर सकते हैं। तो एक ऑल्टरनेटिव रूट मिल चुका है मुझे म्यांमार से कनेक्टिविटी के लिए, म्यांमार के थ्रू नॉर्थ ईस्ट से कनेक्टिविटी के लिए। इसको फाइनली एक्सटेंड भी किया जा सकता है जिससे हम बाकी के साउथ ईस्ट एशिया से भी कनेक्ट कर पाए, अपना रीजनल इंटीग्रेशन बढ़ा पाए, अपना इकोनॉमिक इंटीग्रेशन बढ़ा पाए, अपना कल्चरल इंटीग्रेशन बढ़ा पाए। अदर देन दैट आपको बांग्लादेश के साथ मल्टीपल इनिशिएटिव स्टार्ट होते हुए दिख जाते हैं जो कि कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट हैं, चाहे वो बांग्ला बंद हो जिसे हम बांग्लादेश के अंदर जो फुलबारी, फुलबारी टू पानी टंकी और ककरविट्टा इन नेपाल, ये डायरेक्टली बिन वाला इनिशिएटिव है जिसकी मैं अभी बात कर रहा था। This the these are the places जो बिन इनिशिएटिव्स के थ्रू आपको कनेक्ट करते हुए दिखते हैं। कौन कौन सी? Phulbari, Pani Tanki and Kakarvitta. These are the initiatives connectivity projects under BIN project. Next is आपको इंडिया और बांग्लादेश और भूटान के बीच में भी कनेक्टिविटी देखने को मिल जा रही है through Burimari in Bangladesh, Changrabandha in India and Phuentsholing in Bhutan. Other than Petrapole, Benapole आपको इंडिया बांग्लादेश की कनेक्टिविटी है। अखौरा अगरतला आपको इंडिया और बांग्लादेश की रेलवे लिंक देखने को मिल जाती है। और इसके अलावा भी काफी सारे एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स आपने बना रखे हैं जिससे बांग्लादेश के साथ कनेक्टिविटी को और ज्यादा बेटर किया जा सके। मूविंग ऑन, अगर देखा जाए what are the challenges, issues क्या क्या है हमारे साथ आज की डेट में नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी को लेके। सबसे पहले आपको देखने को मिल रहा है जियोपॉलिटिकल टेंशंस।
जियोपॉलिटिकल टेंशंस क्या हैं? भारत और उसके पड़ोसी मुल्कों के बीच में, पड़ोसी देशों के बीच में काफी सारी बॉर्डर डिस्प्यूट्स देखने को मिल रही हैं। पाकिस्तान तो खैर भूल ही जाओ, पाकिस्तान के साथ तो कश्मीरी डिस्प्यूट है ही है, नेपाल के साथ आपको काला पानी डिस्प्यूट देखने को मिल रही है, श्रीलंका के साथ आपको कच्चातीवू आइलैंड का इशू देखने को मिल रहा है, बांग्लादेश के साथ आपको तीन बीघा कॉरिडोर जो आपने तीस्ता में बनाया है उसमें भी कहीं ना कहीं अभी भी आपको टसल देखने को मिल जाती है। पॉलिटिकल डिसएग्रीमेंट्स भी हैं बिटवीन नेशंस जिनको हम आगे डिस्कस करेंगे, जिसकी वजह से रिलेशनशिप थोड़े से और ज्यादा कॉम्प्लिकेट होते हुए दिखते हैं। दूसरा इशू है हमारे साथ इंप्लीमेंटेशन इश्यूज, कि अगर हम कोई चीज कमिट भी कर रहे हैं तो उसके अंदर आपको क्रॉस बॉर्डर प्रोजेक्ट्स को एग्जीक्यूट करने में काफी ज्यादा ब्यूरोक्रेटिक चैलेंजेस आते हैं, जिसकी वजह से भारत की क्रेडिबिलिटी थोड़ी सी खराब होती हुई दिख सकती है। और हम कोशिश करते हैं किसी भी तरीके से अगर हमने कोई चीज कमिट की है इन सम अदर कंट्री तो हम उसे टाइम पे कंप्लीट करके दें, उस प्रॉमिस को टाइम पे फुलफिल करके दें। Next is economic differences. India is at the different economic level, India is the fourth largest economy in the world, लेकिन अगर आप आसपास देखोगे तो उसमें आपको किसी भी तरीके से कोई लार्जर इकोनॉमी देखने को नहीं मिलती है। देखा जाए तो हमारा जो इंट्रा ट्रेड है वो केवल मात्र पांच परसेंट है, जो मैं टोटल ट्रेड करता हूं उसका फाइव परसेंट केवल साउथ एशियन नेबर्स के साथ हो रहा है, जबकि 2004 में आपने South Asian free trade agreement भी साइन किया था, उसके बावजूद आपको ये आउटकम देखने को मिल रहा है। अगर ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन ही नहीं हुआ होता, इससे बुरा कुछ नहीं हो सकता, तब भी इतना ही बुरा होता, कोई ज्यादा फर्क पड़ा नहीं उस एफटीए से। तो हम बोल सकते हैं this is also the failure of SAFTA which was signed in 2004। तो ये भी आज की डेट में इकोनॉमिक डिफरेंसेस और इकोनॉमिक इंटीग्रेशन एक मेजर चैलेंज है, cause of the differences in the economies in the region. Crisis in Bangladesh, आपने थोड़ा टाइम पहले देखा कि शेख हसीना जो, जो कि एक प्रो इंडियन लीडर हैं, 2009 से 2024 तक जो बांग्लादेश में जिन्होंने रूल किया, उनके हटने की वजह से आज की डेट में एक anti India, anti, anti Hindu campaign आपको रन करती हुई दिखती है बांग्लादेश के अंदर, जिसकी वजह से बांग्लादेश और भारत के रिलेशंस आपको थोड़े से बिगड़ते हुए दिख सकते हैं और एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक चैलेंज खड़ा कर दिया है इस क्राइसिस ने बांग्लादेश में भारत के अगेंस्ट। दूसरी चीज, चाइना का इंटरफेरेंस बांग्लादेश में बढ़ेगा, पाकिस्तान का इंटरफेरेंस बांग्लादेश में बढ़ेगा, इवन यूएस का इंटरफेरेंस बांग्लादेश में बढ़ेगा, क्योंकि अभी आपको जो मोहम्मद यूनुस देखने को मिलते हैं वो थोड़े से प्रो वेस्ट माने जाते हैं, प्रो यूएस माने जाते हैं, लेकिन भारत के रिलेशंस आपको इंपैक्ट होते हुए दिख सकते हैं, that too negatively. Unstable Afghanistan, Afghanistan में तालिबान रूल है, उनके साथ एसोसिएट करना, ऑफिशियली एसोसिएट करना खुद में भारत के लिए एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक चैलेंज है, तो वो भी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के लिए भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अभी अभी श्रीलंका में इलेक्शंस खत्म हुए हैं, वहाँ अरुणा कुमारा दिसानायके की सरकार आई है, पार्टी है नेशनल पीपल्स पावर, जो कि अपने एंटी इंडियन स्टैंड के लिए जानी जाती है, सिन्हाला नेशनलिज्म के लिए जानी जाती है। हमारे तमिल इश्यूज जो तमिलियंस वहाँ रह रहे हैं उनको शायद प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है और एंगेजमेंट में और ज्यादा प्रॉब्लम बढ़ती हुई दिख सकती है। तो ये सारे इश्यूज हैं जिसकी वजह से जो मेजर चैलेंजेस हैं, जिसकी वजह से नेशनल नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी और रीजनल इंटीग्रेशन में हमें कहीं ना कहीं इश्यूज देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं, वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए? सबसे पहले तो इकोनॉमिक कोऑपरेशन बढ़ाओ यार, साफ्टा वाफ्टा साइन कर ले, केवल पेपर पे साइन करने से तो काम नहीं चलेगा। इकोनॉमिक इंटीग्रेशन बढ़ाओ, इकोनॉमिक कनेक्टिविटी बढ़ाओ, पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट बढ़ाओ।
<clears throat> सॉरी, जितना ज्यादा आपके एक दूसरे के ऊपर रिलायबिलिटी बढ़ेगी, जितना ज्यादा आपका एक दूसरे के ऊपर रिलायंस बढ़ेगा, उतना ज्यादा अच्छा है। एक तरफ आप अपने नदर्न नेबर चाइना के साथ सबसे ज्यादा ट्रेड कर रहे हो और एकदम अलग ही लेवल 100 बिलियन से ज्यादा के ट्रेड डेफिसिट में हो, बाकी जितनी भी कंट्रीज हैं उनके साथ आप ट्रेड ही नहीं कर रहे हो, उनके साथ आप इकोनॉमिक इंटीग्रेशन कर ही नहीं रहे हो। कहीं ना कहीं आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनके इकोनॉमिक डेवलपमेंट में आप हेल्प करो और इकोनॉमिक इंटीग्रेशन को सपोर्ट करो in the South Asian region. तो ये हमारा वे फॉरवर्ड होना चाहिए। People to people exchanges improve करने की जरूरत है, लोगों को साथ आने की जरूरत है, क्योंकि अगर देखो सरकारें आती रहेंगी, सरकारें जाती रहेंगी, बोलते हैं ना अटल बिहारी वाजपेयी जी अगेन जो बोल के गए सरकारें आएँगी जाएँगी, ये देश रहना चाहिए। तो आस पास वाली कंट्री में कोई भी सरकार आ जाए, चाहे वो एंटी इंडिया हो, प्रो इंडिया हो, प्रो चाइना हो, एंटी यूएस हो, प्रो यूएस हो, लेकिन अगर लोगों के लोगों के लोगों से रिलेशन बेटर हैं, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट अच्छे हैं, तो देर आर हाई चांसेस के कंट्रीज के बीच में भी रिलेशंस अच्छे रहेंगे। बेस्ट एग्जांपल, तालिबान आ गया अफगानिस्तान में, लेकिन फिर भी हमारे रिलेशन अच्छे हैं। लेकिन बांग्लादेश और इंडिया के बीच में पीपल टू पीपल रिलेशन बहुत ज्यादा अच्छे हैं नहीं। कहीं ना कहीं आपको एक नेगेटिव सेंटीमेंट देखने को मिल जाता है, be it on the cricket ground और बी इट इन जनरल। आज की डेट में जैसे ही शेख हसीना जी वहाँ से गई तो आपको रिलेशन बिगड़ते हुए दिख गए। क्यों? क्योंकि पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट में कहीं ना कहीं कमी रह गई है, पीपल टू पीपल सेंटिमेंट्स को बेटर करने में कहीं ना कहीं कमी रह गई है। तो इसलिए आपको पीपल टू पीपल एक्सचेंज बढ़ाना चाहिए। जो मैंने आपसे पहले कहा, अपने जो अपने टूरिज्म प्रोजेक्ट्स हैं लाइक बुद्धिस्ट सर्किट, जो कि जो आसपास की बुद्धिस्ट पॉपुलेशन है, चाहे वो श्रीलंका की हुई, चाहे वो भूटान की हुई, चाहे वो म्यांमार की हुई, उसको यूटिलाइज करने में हेल्प कर सकते हैं, पीपल टू पीपल प्रमोट करने में हेल्प कर सकते हैं। चाहे वो रामायणा सर्किट हो, जिसमें भी आप श्रीलंका के रह, श्रीलंका में रह रहे हिंदूज को सपोर्ट कर सकते हो, उनको टूरिज्म प्रमोट कर सकते हो, नेपाल से टूरिज्म प्रमोट कर सकते हो, eventually from the South East Asia as well, वहाँ से भी टूरिज्म प्रमोट किया जा सकता है इसके थ्रू। जैसे फॉर एग्जांपल हमने एक कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट की बात नहीं करी, जिसे हम बोलते हैं India Myanmar Thailand trilateral highway. तो अगर मैं कनेक्टिविटी करता हूं अपने नेबर्स के साथ, तो मैं उसे एक्सटेंड करके एक्सटेंडेड नेबर में भी लेके जा सकता हूं। जिस तरीके से हम चाबहार पोर्ट को यूटिलाइज कर रहे हैं, ईरान को यूज कर रहे हैं अफगानिस्तान पहुँचने के लिए, और अफगानिस्तान से को यूज कर रहे हैं सेंट्रल एशिया से कनेक्ट करने के लिए, राइट। नेक्स्ट है सिक्योरिटी कोऑपरेशन। रीजन में सिक्योरिटी, चाहे वो मैरीटाइम सिक्योरिटी हो, चाहे वो लैंड बॉर्डर सिक्योरिटी हो, मेंटेन करने के लिए आपको सिक्योरिटी कोऑपरेशन की काफी ज्यादा जरूरत है। इसमें आप यूज कर सकते हैं बिम्स्टेक जैसे फ्रेमवर्क्स। जैसे आपने देखा होगा अभी थोड़ा टाइम पहले हमने एक एक्सरसाइज की थी जिसे हम बोलते हैं मिलेक्स, मिलिट्री एक्सरसाइज। ये 2018 में कंडक्ट की गई थी बिम्स्टेक के अंदर। ना एशियान के पास कोई ऐसा सिक्योरिटी इनिशिएटिव है, ना ही सार्क के पास कोई ऐसा सिक्योरिटी इनिशिएटिव है, लेकिन बिम्स्टेक के पास है। तो ऐसे जो बिम्स्टेक कंट्रीज हैं उनको, वो भी सारी नेबरिंग कंट्रीज हैं, उनको सिक्योरिटी कोऑपरेशन प्रमोट करने के लिए, सिक्योरिटी कोऑर्डिनेशन प्रमोट करने के लिए, मिलिट्री में इंटरऑपरेबिलिटी इंप्रूव करने के लिए कहीं ना कहीं बिम्स्टेक जैसे फ्रेमवर्क्स को हमें यूज करने की जरूरत है। रीजनल इंटीग्रेशन की तरफ मूव करना चाहिए, जो मैं इतनी देर से कह रहा हूं। इसके लिए आपको जो प्लेटफॉर्म्स है हमारे पास अवेलेबल, चाहे वो सार्क हो गया, चाहे वो बिम्स्टेक हो गया, चाहे वो आईओआरए हो गया, that is Indian Ocean Rim Association, उसको यूटिलाइज करने की जरूरत है। Last but not the least, diplomatic outreach. Hasty decisions नहीं लेने हैं, जल्दबाजी में डिसीजंस नहीं लेने हैं, कोई जल्दबाजी में ऐसा डिसीजन नहीं लेना है जिससे आपकी इमेज खराब हो।
ट्रस्ट डेफिसिट बढ़े, बिग ब्रदर सिंड्रोम बढ़े कि यार ये तो हमें डोमिनेट करने की कोशिश करता रहता है, तो वेट एंड वॉच पॉलिसी अपनानी है ऐसी जगह जहाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम होती हुई दिखती है। बांग्लादेश और श्रीलंका में जो अभी हो रहा है, एंटी इंडियन गवर्नमेंट जो आपको बैठी हुई दिख रही है, तो हमें बिल्कुल वैसे ही डील करना चाहिए उनके साथ जैसे हमने मालदीव्स के साथ डील किया जब मोहम्मद मुइज़ु आए थे। सरकार की तरफ से कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं जाना चाहिए जो रिलेशनशिप को खराब करता हुआ दिखे, right. This can be the way forward and we can certainly integrate our region into a single entity और हम साथ में ग्रो कर सकते हैं। इन सारी इंफॉर्मेशन को ध्यान में रखते हुए I request you to attempt this question. Discuss the key objectives and challenges of India's neighbourhood policy. How has this policy evolved in response to changing geopolitical dynamics in South Asia? Provide examples to support your answers. Attempt this question in 250 words. Try writing it, try attempting the multiple dimensions, and subscribe to our YouTube channel for such information. Thank you so much, guys, and have a good day.